हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि युवाओं में बढ़ते हार्ट अटैक की समस्या को कम कैसे करें। वीडियो शुरू करने से पहले ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी जानकारी के लिए हमें लाइक और सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। शरीर के सबसे महत्वपूर्ण अंगों में से एक हार्ट यानी दिल है, जो तब तक काम करता है जब तक कि मनुष्य की धड़कनें बंद नहीं हो जाती। हम सभी का दिल एक मिनट में 70 मिलीलीटर ब्लड पंप करता है और एक दिन में 7600 लीटर और अपने जीवन काल में 200 मिलियन लीटर ब्लड को पंप करता है। इसलिए हर कोई दिल की सेहत का खास ख्याल रखता है। नंबर एक, मौजूदा दौर में हम और आप एक डिजिटल वर्ल्ड में रहते हैं, जिसमें खुद के लिए समय निकाल पाना बहुत मुश्किल है। ऐसे में फोन से निकलने वाली रेडिएशन आपके दिल को बहुत नुकसान पहुंचाती है। नंबर दो, अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल ठीक से काम करे तो अपनी डाइट में एंटीऑक्सीडेंट, ओमेगा माइनस तीन, फाइबर, प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थों को शामिल करें, क्योंकि ये अच्छे कोलेस्ट्रॉल से भरपूर होते हैं। नंबर तीन, हर रोज शारीरिक गतिविधि के बहुत सारे लाभ हैं और इससे आपका दिल हमेशा सेहतमंद रहता है। अचानक दिल के दौरे के जोखिम को कम करना है तो आपको डेली फिजिकल तौर पर एक्टिव रहना चाहिए। नंबर चार, मोटापा अधिक जोखिम का कारण बनता है, इसलिए जो लोग मोटे हैं उन्हें वेट लॉस के बारे में विचार करना चाहिए। इसके लिए उन्हें शारीरिक गतिविधि पर ध्यान देना चाहिए। नंबर पाँच, उम्र बढ़ने पर ब्लड शुगर की लेवल की जांच जरूरी है। बढ़ा हुआ blood sugar level heart attack का कारण बन सकता है।